आगामी चुनाव को लेकर अब सभी पार्टियों में सरगर्मियाँ तेज हो गई है, जिसके चलते अब केंद्रीय नेता सहित पर्यवेक्षकों की सभी विधानसभा में दस्तक जारी है। इसी कड़ी में bhilai के वैशाली नगर विधानसभा क्षेत्र में हिमाचल प्रदेश के जिला हमीरपुर से पर्यवेक्षक इंद्रदत्त लखनपाल से ग्रैंड ACN news ने खास चर्चा की। आइए देखते हैं चर्चा के खास अंश।
मैं नसीम फारूकी, आप देख रहे हैं ग्रैंड ACN news और हम अभी बात करेंगे जो कांग्रेस के जो आईसीसी के जो पर्यवेक्षक के रूप में यहाँ पर bhilai शहर में छत्तीसगढ़ आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर अपने दौरे पे आए हुए हैं, उनसे जानना चाहेंगे किस तरह से कांग्रेस की स्थिति है और क्या कुछ देखने को मिला, किस तरह से कांग्रेस को लेकर मजबूत के ये दिशा निर्देश दिए, इनसे हम बात करेंगे। जी सर, आपका स्वागत है।
हाँ, धन्यवाद जी।
जी बताएँ, किस तरह से आप देखते हैं कांग्रेस की स्थिति अभी किस मोड़ पर है?
कांग्रेस की जो स्थिति है यहाँ पर सुखद है और मैं समझता हूँ कि लोकसभा संसदीय क्षेत्र durg में आठ विधानसभा क्षेत्र हैं और ये आठों में ही कांग्रेस पार्टी विजय की ओर अग्रसर है।
कहाँ कहाँ आपको ऐसा लगा कि आपको ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा, समन्वय बनाना पड़ेगा, किस तरह की स्थिति देखने को मिली?
देखिए, जहाँ तक समन्वय की ज़रूरत है और समय की मांग है, उसमें जो हमारा bhilai क्षेत्र, वैशाली क्षेत्र है, यहाँ पर हमारा विधायक नहीं रहा है पिछले पंद्रह वर्षों से, तो यहाँ पर ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है और समन्वय बनाने की ज़रूरत है। पुराने और नए कार्यकर्ताओं का तालमेल बिठाकर जो है आगे बढ़ने की ज़रूरत है।
जैसे कि अभी जो चुनावों में भाजपा और कांग्रेस की जो सीधी टक्कर मानी जाती है, उसको लेकर आरोप प्रत्यारोप के भी दौर आते हैं, तो कहीं-कहीं पर भाजपा अपने जो वादे को लेकर या फिर घोषणाओं को लेकर बातें करती है, तो उसमें कांग्रेस किस तरह की बात करेगी?
देखिए, जहाँ तक कांग्रेस की बात है, माननीय मुख्यमंत्री महोदय भाई भूपेश बघेल जी ने बहुत अच्छा काम किया इस प्रदेश में। और जहाँ एक समय पहले गुजरात मॉडल पे बात होती थी, आज पूरे देश में छत्तीसगढ़ मॉडल की बात होती है। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि पिछले एक वर्ष पहले जब हिमाचल प्रदेश में चुनाव थे तो भूपेश बघेल जी हमारे ऑब्जर्वर थे और इन्होंने वहाँ पर आकर काफ़ी बड़ी सभाएँ आयोजित की थी, जिसमें इन्होंने छत्तीसगढ़ मॉडल के बारे में बात की और उसमें से कुछ बिंदु हमने अपने घोषणा पत्र में रखे जिनको हम आज अमली जामा पहना रहे हैं। और <clears throat> छत्तीसगढ़ को जहाँ धान का कटोरा बोलते हैं, bhilai इस्पात जैसा यहाँ पर एक बहुत बड़ा औद्योगिक संस्थान है, उसके चलते पूरे देश के लोग यहाँ पर सेवा देने के लिए आते हैं, तो यहाँ पर इसको मिनी भारत भी कहा जाता है।
जैसे कि आपने अपने दौरे में पाटन का भी दौरा किया होगा विधानसभा क्षेत्र का, तो वहाँ पर त्रिकोणी देखा जाता है, अजीत जोगी के पुत्र भी खड़े हुए हैं और सांसद भाजपा से विजय बघेल भी हैं और मुख्यमंत्री का भी वो क्षेत्र है, तो क्या लगता है किस तरह से स्थिति देखे आपने?
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री महोदय अपने आप में एक बहुत बड़ी शख्सियत बनकर उभरे हैं पिछले कुछ वर्षों में, और उनके बारे में तो कोई अतिशयोक्ति ही नहीं है कि वो किसी भी तरह से घिरे हुए हैं। हालाँकि भारतीय जनता पार्टी का नेतृत्व जो है, केंद्रीय नेतृत्व उनके ऊपर बिना वजह से उन्हें बदनाम करने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि उनके पास कुछ बोलने को नहीं है। भाई भूपेश बघेल जी ने किसानों के लिए, युवाओं के लिए, महिलाओं के लिए और प्रदेश के लिए बहुत काम किया है। आज इसी वजह से जो है केंद्र की सरकार, भारतीय जनता पार्टी के लोग घबराए हुए हैं और उनके ऊपर कैसे फोकस किया जाए, कैसे अटैक किया जाए, ये रात दिन इसी प्रकार का ताना बाना बुना जा रहा है।
जिस तरह से भाजपा कोई भी मुद्दे पे बहुत दमखम से सामने आती है, कांग्रेस कहीं ना कहीं पीछे रह जाती है, क्या कारण मानते हैं?
नहीं, देखिए, दमखम क्या दिखाना चाहते हैं भारतीय जनता पार्टी का नेतृत्व तो सबसे बड़ा हथियार तो उनके पास ईडी, सीबीआई, आईटी, पुलिस का और सारे संस्थानों का जो संवैधानिक संस्थान है उनका दुरुपयोग करना है। उसके चलते जो है वो किसी भी तरह से जो है सरकार बनाने की इच्छा रखते हैं, वो संभव नहीं है।
इसके साथ ही आपके जो दौरा विशेष जो रहा, खासकर जैसे durg bhilai की बात करें तो इसमें क्या कमियाँ आपके द्वारा देखी गई या क्या उसको पूरा किया जा सकता है जिसका फ़ायदा कांग्रेस को मिले?
देखिए, जब सत्ता में सरकार होती है और जहाँ विधायक अपने होते हैं उनके खिलाफ थोड़ी बहुत नाराज़गी तो रहती है, लेकिन अभी पिछले सात आठ नौ दिनों में काफ़ी इसकी भरपाई की गई है और कार्यकर्ताओं से समन्वय बनाया गया है, पुराने कार्यकर्ताओं को भी जोड़ा गया है ताकि उनको किसी प्रकार की नाराज़गी न रहे। और कार्य कांग्रेस और ये ऐसा कौन सा दल है जिससे कार्यकर्ता नाराज़ नहीं होता? नाराज़ होता है, थोड़े समय की नाराज़गी होती है, जब उसको मना लिया जाता है तो वो पार्टी का काम करता है।
ओवरऑल आपके हिसाब से छत्तीसगढ़ में अभी कितनी सीटों पर जीत का लक्ष्य रखा गया?
देखिए, जहाँ तक ओवरऑल की बात है वो तो मैं नहीं आपको बता सकता, लेकिन जहाँ आठ विधानसभा क्षेत्र जिस दायरे में मैंने काम किया है वहाँ आठों पर हम विजय हासिल करेंगे।
तो ये थे इंद्ररदत्त लखनपाल जी जो कांग्रेस के पर्यवेक्षक के रूप में यहाँ हुए थे। उन्होंने अपनी पूरी दौरे से संबंधित जानकारी दी और इनका विश्वास है कि durg विधानसभा के साथ ही आठों विधानसभा क्षेत्र से कांग्रेस पूर्ण बहुमत से आएगी। अब वक्त आगे का देखना होगा कि किस तरह से निर्णय आते हैं, नतीजे आते हैं। durg से मैं नसीम फारूकी।